किसी भी विदेशी से आप यदि इंदू धर्म या सनातन धर्म के बारे में बात करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि उसको इसके बारे में किबल दो बाते पता हैं एक वो कास्ट और दूसरा सती आप देख सकते हैं कि किस तरह से इस देश के इमेज को इस देश की पतिष्ठा को भस्त किया गया है और हम जानते हैं हमारे जो पंचमक्तार हैं वही इसके तरदाई है आज हम बात करने वाले हैं एक औरिजिनल क्रिप्टो की आप क्रिप्टो के बारे में जानते होंगे एक बिलकुल पहला क्रिप्टो भारत का उसके बारे में बात करेंगे सती पर्था के बारे में बात करेंगे उसकी ब्रांतियां जो है उनको हम यहां भस्त करेंगे हमारे साथ है अब यह चावड़ा आपके जाने पहचाने जो कई बार आ चुके है और he is a mature historian but better than most professionals I can tell you that और also otherwise he is a practicing physicist आये join कीजिये हमको तुरंत सब्सक्राइब कीजिये और तुरंत लाइक बटन पे हाथ मारिए साथ में जाके नीचे देखिए यहां पर आपको स्क्रॉल में पास सारी information चल रही है वो देखिए इसके आपको number मिल जाएगा अभी यहां पर लिखा हुआ जिससे आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में जाके सपोर्ट कर सकते हैं और वहां फॉलो भी कर सकते हैं नमस्ते सभी दर्शकों को और स्वागत अभी जी का एक बार पुन है जैपूर डालॉक्स चैनल पे अभी जी जी जैसा मैंने इंट्रो में बुला कि आप किसी विदेशी से जो अंजान हो भारत से उससे आप यदी बात करें और आप पताएं कि आप हिंदू हैं उसको दो ही बातें पतावाती है कास्ट उसके बारे में हम फिर कभी बात करें और दूसरा सती और ये जो नेरेटिव कड़ा गया है कि जैसे कि ये सती पता जो है वो बिलकुल भारतिय परंपरा का कोई अभिन इस्सा है और उसको फिर उसको लेके बनाया जाता है पूरा का पूरा नेरेटिव और उन लोगों द्वारा बनाया जाता है जहां की विच हंटिंग बाई लॉव हैनि लॉव मतलब गॉड्स कमांड प्रैक्टिस की जाती थी चर्च के द्वारा तो थोड़ा सा हमारे दर्चकों का आप मार्क दर्चन करें पहले तो इस सती सथा के बारे में और उसके बाद पिर हम ओरिजिनल क्रिप्टो के बारे में भी बात करेंगे जी तो मेरा स्वयम का एक्सपीरियंस है जब मैं चोटा बच्चा था मैं कुछ साल यूरोप में पढ़ा हूँ उदर पला बढ़ा हूँ कुछ साल के लिए एक फ्रेंच स्पीकिंग कंट्री में तो वहाँ पर जो मेरे क्लासमेट्स थे उनका ये विचार था भारत के बारे और तेसरी बात ही ये सोचते थे कि भारत के लोग अपने बच्चों को गंगा नदी में डुबाते हैं as a sacrifice to mother गंगा तो एसी सब कहानिया ये लोग मानते हैं ना सिर्फ बच्चे लेकिन बड़े लोग भी तो ये बहुत ही prevalent है ऐसे distortions और विचित्र आइडिया भारत और भा अब हम सबसे पहले कहूंगा कि सथी के लिए जो बेस्ट रिसोर्स बुक है वो प्रोफेसर मीनाक्षी जैन की बुक है जो उन्होंने बहुत अच्छी बुक लिखी है तो अब सथी का अगर हम अनालेसिस करें हिस्टोरिकल अनालेसिस पूरे भारत का जो इंटायर अब सबसे पहला मेंशन सती का आता है या या जो इससे में एक महीला अपने मृत्तिक पती के साथ जलना चाहती थी लेकिन उसको ऐसा करने से रोका गयाँ तो cmatid2 आ nemनालेसिस का इंस्टे लेकिन उसको रोका गया था तो मतलब उसको successful नहीं होने दिया था उसके बा गर बात करें, तो रामायन में एक भी इन्स्टंस नहीं है, सती का, सेल्फउमोलेशन का, बिल्कुल एक भी नहीं है, उसके बाद our सती के बुपंते चार इन्सटंसीज हैं, इक तो पांडू की पत्नी, मदरी है, और वासुदेव जो कृष्न के पिताजी थे, उनकी चार पत् अगर हम बात करेंगे महाभारत की तो कुछ हजार साल की बाद आती है का जो गया पाता है उसके बाद अगर हम historical literature जो है भारत का उसको और further analyze करेंगे तो हमें मालूम पढ़ता है कि कुछ 400-500 instances है until the year 1800 सती के जिसमें एक स्त्री एक महीला अपने मृतक पत्ती के साथ voluntarily अपना शरीर त्याग देती है अगनी के अंदर इसमें कोई भी forcible instance नहीं है जिसमें किसी को forcibly जलाया गया हो एक भी नेसा नहीं है अब तो यह पूरा जो पांट शे साथ आठ हजार साल का इतिहा से उसमें सिर्फ approximately 500 instances ही है भारतिया literature के अंदर और बहुत सारा ऐसा literature है जिसमें ये कहा गया है कि अगर कोई स्त्री का पती मर जाता है तो उसको पूरा अधिकार है उसके पती का जो property है उसको inherit करने का and so on मतलब महिलाओं को पूरे rights थे भारतिय परंपरा में पारतिय संस्कृति में तो पूरा अगर हम ये literature analyze करते हैं तो उसमें सिर्फ approximately 500 ऐसे cases है जिसमें इसा हुआ है for instance राज राज चोला की जो तीन चार पत्निया थी उन्होंने सती किया था और शिवाजी महराज I think उनकी पत्निय ने भी किया था and so on and so forth कुछ-कुछ instances है और ये जोहर नहीं है जोहर बिलकुल अलग phenomenon था जोहर राजपूतों में हुआ करता था जब जब राजपूत सेना हार जाते थी तो उनकी पत्निया साथ में मिलकर जोहर करते थी अगनी में जाकर अपना जीवन त्याग देते थी तो ये बिलकुल अलग phenomenon है इसमें मैं आपको फड़ा सा बताऊं ये जो आप जोहर की बात करें ये जो phenomenon है ये केवल और केवल मुस ये किस प्रकार के बहार करते हैं इस तरीओं के साथ में कि उनको घूलाम बना कर और जाकर मंडियों में बेच बेचते हैं तो इस प्रकार का जो टिस आउनर था वो कोई भी भारतिये इस तरी नहीं कर सक kitty ते इस लिए वो एक प्रकार से ये सामूह हिक आत्मदाह करते थे लेकिन वह अकेले नहीं करते हैं इस पूरे प्रकरल को कहते हैं साका और साका के दो हिस्से होते हैं महिलाएं जोहर करती हैं और पुरुष जो है केसरिया करते हैं तो महिलाएं जोहर करने के बाद पुरुष जो है वो अपने माथे पर केसरिया एक तरह से वस्तर नपेट कर औ और वो भी एक अंतिम युद्धे लड़ने चलने थे और अपने महिलाओं से कहके जाते हैं कि हम आपको उपर मिलेगे स्वर्ग में ये इसका हुआ है और ये केवल और केवल मुस्लिम आकरानताओं के सामने ही हुआ है ये कभी भी भारत में उसके अतरिक्त नहीं हुआ है जी भी इसलिए थे वो क्योंकि ये अच्छी तरह से ग्याद था और आज भी आप देख सकते हैं और बलकि पूरे आपको लिटरिचर में मिल जाएगा कि ये जो है ये मरी हुई औरतों के साथ भी खलातकार कर लेते थे तो वे मरने के बाद भी नहीं चाहती थी कि उनके शरीर क कोई धुरूप ये होगा इसलिए आग में जलके मरती थे इसलिए जी बिलकुल बिलकुल तो ये जोहर साखा का unfortunate इतिहास है तो coming back to Sati, Sati का बहुत कम instance हुआ है भारत में, approximately 500 instances है literature में, starting from Rig Veda until around 1800 AD, उसके बाद क्या होता है कि 1800 AD के आसपास East India Company ने Bengal में, वंग प्रदेश में अपना राज स्थापित किया था और वहाँ पर अच्छानक से क्या हुआ, कि उन्होंने उनके records में अच्छानक बहुत सारे Sati के instance आने लगे, वर्ष में 10,000, 20,000 उन्होंने इसा record करना शुरू कर दिया कि इतनी सारी महीलाएं Sati करती है भारत में और ये बिलकुल Hinduism के वज़े से हो रहा है, और ये बिलकुल Hinduism के वज़े से हो रहा है, और अच्छानक बहुत बहुत फाबरिकेट किये cases, दो possibilities है, या तो इन्होंने इनके जो missionaries है, उन्होंने ये सारे cases फाबरिकेट किये ताकि British Crown उनको यहाँ पर approval दे भारत में, कि आप अपना जो superior religion है, Christianity, उसको spread करना शुरू कीजिए और ये जो बहुत इक barbaric primitive religion है, Hinduism, उसको आप बंद कीजिए, तो that is one possibility कि उन्होंने इस चीज के लिए ये सारे manufactured cases का इतना सारा case load खड़ा कर दिया, दूसरा possibility ये है कि British अत्याचार की वज़े से महिलाओं को ये कारे करना अगर कोई पूरुष मरता है, तो उसकी पत्नी को उसकी सारी property मिल जाती है, as inheritance, लेकिन British law में ऐसा था, कि किसी भी महिलाओं को कोई property rights नहीं होते थे, तो अगर उसका पती मर जाए, तो property किसी और को चले जाते थे, महिला को नहीं चले जाते थे, मतलब she becomes destitute, तो अगर और British, यह East India Company ने यह जो British law है, उसको impose किया था Bengal के अंदर, तो इसकी वज़े से जब कोई पूरुष मरता था, तो उसकी पत्नी बिलकुल लाचार हो जाती थी, और बेबस हो जाती थी, तो that is a possibility कि यह British Christian law की वज़े से, यह सती के cases बढ़ गए होंगे, क्योंकि उनके पास और कोई चारा नहीं होता था, तो यह दो possibilities है, या तो missionaries ने यह manufacture किये, यह fake cases, या फिर उनके अत्याचार की वज़े से इतने सारे cases हो गए, यह दो possibilities है, लेकिन दोनों का root cause है, British, ना कि भारत, क्योंकि बेंगाल में वर्ष 1200 AD के आसपास तक एक भी instance नहीं हुआ है सती का, और पूरे इतिहास में पूरे भारत वर्ष में सिर्फ 500 के आसपास cases थे, before the British came, तो clearly यह सब जो इतने सारे, यह जो cases British government ने बना के रखे हैं, यह clearly या तो British manipulation है, manufacture है, या फिर उनके अत्याचार की वज़े से यह सब trigger हुआ था, तो यह दो चीज़े हैं सती के बारे में, लेकिन अगर हम फिर भी British cases को अगर हम माने भी, तो भी हमें कि सती का rate मिलता है, statistically, around 4 per million, 4 cases per million, और अगर हम US में suicide rate देखे आज, women का महिलाओं का, तो 6.8 per lakh है, which is way higher, अगर हम US में fire arms देखे, तो it's 12 instances per lakh, US में murder rate है, 5 instances per lakh, US में rape rate है, 38 instances per lakh, और यह सब statistics बहुत ही skewed है, for instance, US में, 1 out of every 6 महिला, is either an attempted rape victim, और an actual rape victim, UK में तो 1 out of 5 है, 1 out of 5, and so on, तो अगर हम statistically देखेंगे, तो भारत में बहुत कम cases थे, बहुत ही rare चीज थी, सती, और यह हमेशा voluntarily ही होता था, for instance, मैसूर में एक सती stone मिला था, 2010 के आसपास का, जिसमें एक महिला, जिसमें record है, कि एक महिला ने सती किया था, और उसमें पूरा अच्छे से record किया है, कि उसके, उस महिला के मातापिता ने, उसके relatives ने, उसके मित्रों ने बहुत उनको request किया था, कि आप please ऐसा कार यह मत कीजिए, लेकिन अंतिम word उनको दिया गया, कि eventually आपका यह decision है, और हम उसको स्विकार करेंगे, तो हमेशा यह ऐसा होता था, कि उसको, अगर कोई यह करना चाता था, तो सब उनको convince करने को try करते थे, कि आप please ऐसा मत कीजिए, और बहुत ही rare चीज थी यह, तो यह clearly सब manufactured cases है, most likely जो Bengal में 10,000 पर year के जो statistics है, clearly missionary manufacture का यह एक बहुत अच्छा उदाहरन है, क्योंकि भारत में जब missionaries आये थे, East India Company के सब, सबसे पहले बात तो यह है, कि East India Company सिर्फ commercial company थी, उनको Christianity से कोई तलोग नहीं था, उनको सिर्फ भारत का wealth लूटना था, लेकिन उनके साथ कुछ-कुछ missionaries आ गए, और उनको अभी conversion का काम करना था, और East India Company इसके विरुद में थी, इसके खिलाफ थी, तो यह missionaries ने फिर यह, यह cases manufacture करना शुरू कर दिया, कि भाई, यह हिंदू लोग इतने बुरे हैं, अपनी महीलाओं को जला देते हैं, और यह बहुत पुरानी missionary strategy है, शुरूआच से ही, यह जो पेगन कल्चर्स थे उरोप के, उनको ऐसे demonize करते थे, कि यह महीलाओं को जलाते हैं, यह बच्चों का sacrifice करते हैं, और यह अपने आप इसका उप्योग इन्होंने भारत में किया, उन्होंने एक्चुली यह भी कोशिश की थी, कि ऐसा portrait करने के, कि भारत में child sacrifice भी होता है, और जैसे मैंने कहा, जब मैं बच्चा था, तो मैंने इसका instant देखा था, कि West में, Europe में, कुछ-कुछ लोग ऐसा मानते हैं, कि भारत में child sacrifice भी होते हैं, लेकिन यह child sacrifice के तो उनको कोई भी instance नहीं मिले, तो फिर उन्होंने यह सती का नया शडियंतर किया, नया strategy उप्योग किया, और, and that was successful, तो उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने British Parliament में और British Media में, etc., बहुत यह uproar किया, कि भारत में इतना बुरा practice है, ना लेकिन उनकी महिलाओं को भी जलाते हैं, और फिर British Parliament में यह discuss हुआ, और eventually, यहां का जो वाइसरोय था भारत में, William Bentic नाम का एक individual था, उसने यह law pass किया, कि सती को बैं किया, उसने, और फिर अच्छानक से सती बंद हो गया भारत में, magically, तो यह वात है, और अगर हम इमोलेशन एक एक रीजनबली कावन प्राक्टिस है, ना सिर्फ महिलाओं में, लेकिन पुरुशो में भी, for instance, for instance, Vietnam में एक मंख थे, एक बहुत बिक्षू थे, महायान बहुत बिक्षू थे, Vietnam में जिनका नाम था थिच क्वांग दुख, जो 1963 में अपने आपको self-immolate किया, public में, to protest against the Vietnamese government's pro-Christian anti-dharmic policies, तो ये एक protest का एक means है, और ऐसे बहुत सारे अलग-अलग instances है, for instance, जो एक Chinese caller थे, Hushi, बहुत थी famous Chinese caller थे, Hushi, उन्होंने बहुत सारी English writings किये, उसके second volume में उन्होंने लिखा है, कि medieval China में जो बहुत भिक्षू थे, वो अपने आपको, उन्होंने ल as offerings to the deity of Mahayana Buddhism, तो ये बहुत भिक्षो में भी बहुत common था, और अगर हम महीलाओं के sacrifice के बात करेंगे, तो आपको बहुत सारे Chinese imperial tombs मिलेंगे, जिसमें Emperor के साथ उनकी सारी पत्नियों को दफना दिया गया है, आपको ये Egypt में मिलेगा, ये जो Vikings थे, उन्होंने भी परता थी, क और उसके साथ उनकी पत्नियों को भी जलाया जाता था, जिन्दा, तो ये सारे जो rituals है और ये सब practices है बहुत जगा पर है, सिर्फ भारत में नहीं है, और कुछ जगा पर बहुत crew practices थे, भारत में कभी ऐसा नहीं था कि किसी महीला को forcibly जलाया गया हो, completely ऐसा नहीं था, लेक लोग थे, उन्होंने भारत में हर वर्ष artificial famines किये, बंगाओल में कितने बुरे-बुरे famines हुए, 5 million deaths, 10 million deaths in one year, अगर हम British history देखेंगे भारत में, British occupation, तो total at least 100 million भारतीय individuals मरे हैं artificial famines में, इसमें 50% तो पुरूश होंगे, तो बाकी 50 million महीलां सती क्यों नहीं हुई? अगर उनके पुरूश मर गए है, तो यह सारे जो inconsistencies, logical inconsistencies, उनको कभी यह explain नहीं कर पाएंगे, तो basic बात यह है, कि सती प्रथा एक incredibly, extremely rare प्रथा थी, और यह कभी भी forcible नहीं थी, it was completely, purely 100% voluntary, that's it. और बारत के, I think बारत में 1947 के बाद approximately 40 cases होने का कुछ report में देखा है, तो अगर उसको भी अगर हम मानते हैं, 40 case हुए हैं since 1947, और बारत में कुछ 500 million लोग उसमें मरे हैं उस time period में, तो भी अगर हम 40 देखेंगे, तो it is approximately 1 per million, तो यह तो बिलकुल insignificant strike rate है, अगर strike rate के हम बात करें, तो it's very clear, if we examine the facts, actual hard facts, कि सती incredibly rare phenomenon था, और यह कभी भी coercive नहीं था, कभी भी forcible नहीं था. वैसे अगर आज के American woke culture की बात करें, तो my body, my right का principle लग हो जाना चाहिए. जी, बिलकुल. Burka can be a choice, and you can choose your gender. Yeah, nowadays you can. Self-identify as your gender. तो, इस सिद्धान्त के अनुसार तो हम कह सकते हैं, my body, my choice? तो, अगर कोई, anyway, बहुत है, बजाक की बात हो गई, लकिन ये लिश्चित रूप से ये पूरा का पूरा जो है, ये एक atrocity literature type का बनाया वेया, जान बूच के, जैसे कि बहुत सारे चीज़ों में उन्होंने बनाया, बाद में उन्होंने फिर तमिल नाडू में जैसे, आप के ये सारे के सारे बिशप काल्डवेल और डी नोबिली और आपके जी यू पोप वगएरा ने सारा का, आरेंट, इन्वेजन थेरी और क्या, वो, वो, इस दाट, लिमूरिया, और उसको करके, लिमूरिया, गोंडवाना लैंड, ये सब करके, पूरा narrative ऐसा बनाया कि देख आज तक वहाँ जो है, वो, दरवियनिजम के पीछे लोग पागल हो रहे हैं, अपची तरह से जानते हुए कि सब जूट है उसके बाद, तो ये बहुत expertise थी, ये तो मानना पड़ेगा, कि बिटिश की बड़ी expertise थी ये जूटे narrative गढ़ने में, आप क्या कहिने हैं, जी बिल पहले वहाँ जाकर अपना education system उनके ओपर impose कीजिए, अपनी भाषा उनके ओपर impose कीजिए, अपना religion उनके ओपर impose कीजिए, local religion को आप eradicate करने की सारी कोशिश कीजिए, और फिर कुछ लोगों को उपर लाइए, in opposition to everybody else, जो minority कोई मिलेगा उनको, तो उनको आप special privileges दें, और फि ऐसे करके आप society में अलग-अलग divisions कड़े कीजिए, और इसका एक बहुत अच्छा example आपको मिलेगा Rwanda में, जहां पर 1990s में बहुत भयानक एक genocide हुआ था, हुतूज और तुट्सिज के बीच में, और इसमें clearly ये जो church का role था, church ने officially apologize भी किया है इस चीज के लिए, लेकिन apology is क्या हुआ, कितने लोग मर गए, तो ये हर जगे ऐसा किया है इनोने, आफरीका को पुरा बर्माद कर दिया है, श्री लंका में भी किया, LTTD अच्छली एक Christian organization था, Mr. क्या था, Prabhakaran, he was actually a convert, I think, उनका पुरा family is converted, yes, yes, इसमें बहुत सारे Nordic nations का, I think, हाथ था, Norway था शायद, Norway, बिल्कुल, बिल्कुल, तो जहां पर भी ऐसे सब civil wars होते हैं, और ये conflicts होते हैं, और divisions होते हैं, internal divisions, country के अंदर, इसमें हमेशा कोई western हाथ होता है, और most likely, more likely than not, you will find some Christian organization, or even the church, being involved in this, हमेशा, जे, तो जहां तक ये सती की बात है, जिसे हमें पुदा चल गया कि ये missionary propaganda था, और इस तरह के कोई परंपरा नहीं थी, जिसको कहते हैं पर्था, पर्था का मतलब होता है, कोई established परंपरा, ऐसी कोई पर्था नहीं थी, जिसे हमारे हैं कन्यादान की कह सकते हैं कि पर्था है उस तरह से ये नहीं कह सकते हैं कि साब सती की पर्था है, इसको जबर्था की पर्था का रूप दिया गया, आप क्या कहते हैं? परंपरा थी भारत में, और ये महान श्री लॉर्ड विल्यम बेंटिक ने आकर हमें हमारा उद्धार किया, बाइ बैनिंग दे प्रैक्टिस अफसती, तो ये सारे जो जूट है, सारे के सारे बिलकुल जूट है, बिना कोई डेटा के support के, इनको इसे प्रोपागेट किया ग परंपरा थी भारत में, हम इतने बैक्वर्ड थे, प्रिमिटिव थे, और ये महान वाइट मास्टर्स ने आकर हमें हमारा उद्धार किया और हमें इस भयानक परंपरा से बचाया, और इसका इसका subliminal text क्या है, messaging क्या है, कि Hinduism बहुत ही भयानक और barbaric और primitive, backward, misogynistic, patriarchal परंपरा है, cultural, religion है, जिसको destroy करना चाहिए, और हमें थोड़ा उपर उठना चाहिए इस चीज़ से, तो ये messaging बार-बार-बार-बार throughout the education system, अपने हमारे बच्चों को पड़ा जाता है, हमारे media में भी ये सब more or less prevalent है, हमारे governance organs में भी ये सारी, ये सारी narratives काफी, काफी strongly embedded है, तो that is the thing we are all facing today, in this country, India is the most hindu phobic country in the world, and that's, this is one example. अच्छा इस पे एक अंग्रेजों ने हमारे जो local लोग थे, local elites जिनको कह सकते हैं, इनका भी बड़ा उप्योग किया, जैसे कि राजा राम मोहन, राय की हम बात करते हैं, तो राजा राम मोहन, राय जो थे, जानते हैं कि उन्होंने दो, दो चीजों में, अंग्रेजों का बहुत अड़ा साथ दिया, एक तो हमारा education system, जिसकी वज़े से हम आज भी सरपीट रहें, और दूसरा ये तथाकतित, सतीप रधा, जी, तो आप, राजा राम मोहन, राय के बारे में बहुत सारी बाते कही जाती हैं, आपके पास क्य information है. So, let's take a look at Raja Ram Mohan Roy, उनके जितने भी राइटिंग से, mostly साथे English में हैं, तो मैं आपको एक दो कोट बोलता हूं उसके, तो सबसे पहले, राम मोहन रोई ने कहा कि, उसने basically कहा कि, Conquest is very rarely an evil when the conquering people are more civilized than the conquered people, in reference to the British colonization of India. तो essentially, basically, clearly राम मोहन रोई ने कहा कि जो हमारे conquering लोग है, conquering people, British, वो भारतिये लोगों से जाधा civilized है, उनकी संस्क्रिप्ति हमारे से उची है, और हम backward है, हम primitive है, यह पहले बात है, तो यह उन्होंने स्वयम लिखा है, उन्होंने स्वयम कहा है. दूसरी बात है, राजा राम मोहन रोई, राम मोहन रोई यह जो South America में जो colonization हुआ था, Spanish लोगों ने किया था, और बहुत सारे millions of South Americans की हत्या की थी, genocide किया था, तो राम मोहन रोई इस चीज़ को बड़ा celebrate करते थे, और उन्होंने एक बहुत बड़े dinner में, elegant dinner में, बहुत सा तो इस जिगा को conquer करके, और यह हमेशा ऐसा कहते थे, कि Hindus have subjected themselves to disgrace and ridicule by the worship of idols, very often against the most shameful forms, accompanied by the most indecent hymns and gestures, मतलब हमारे वेदिक hymns जो है, उसको यह लोग, यह indecent कहता था, राम मोहन रोई, और मूर्ती पुजा को बहुत ही vulgar और बहुत गंदी चीज़ कहता था, यह उसके खुद के, उसके स्वयम के वर्ड से, और बोलता हूं, उसके और कुछ कोट बोलता हूं को, उसका एक और कोट है, I have profound contempt for Hindus who have subjected themselves to disgrace and ridicule by the worship of idols, most often under the most shameful forms, उन्होंने फिर यह कहा था, कि I envision the union of England and India as two free and Christian countries, Isn't that interesting? उसने यह भी कहा था कि the Sanskrit system of education would be best calculated to keep India in darkness, So, essentially, he was anti-Sanskrit, he was anti-Vedas, he was anti-Murti Puja, and he was anti-Hinduism, and he envisaged the union of England and India as two Christian countries, अभी और क्या कहना है, बोली, उसके बाद क्या कहना को रह गया, simple, यह साफ अगया, He was a crypto-Christian, भी और नहीं? He was definitely a crypto-Christian, he was buried in a Christian grave, उसका जो burial price है वो इंगलंड में कहीं पर है, वो I think Bristol में है यह जाएद, if I am not mistaken, and it's a Christian grave, I mean, किसी भी Hindu का आज तो burial होता नहीं है, I mean, 99.9% Hindus are cremated, right? तो उसका जो anti-Sanskrit, वो Christian anti-Sanskrit, and so it's very clear in all, from all this evidence, कि यह बहुत सबसे, he was the original, जैसे आपने कहा, he was the original crypto-Christian, and his agenda was to convert India and to wipe out Hinduism, wipe out Burthi Puja, wipe out the Vedas, and wipe out Sanskrit. And he helped the British a lot in doing this. Yes, and he succeeded magnificently as far as the education system is concerned. और यह भी मुझे पताया गया है कि वो जो थे एक जो particular sect है Christianity का, Unitarian, एक तो जो आपका जो normal और जो बहु परेचलित है वो तो है Trinitarian, Trinitarian का मतलब उसमें क्या है कि the Father, the Son and the Holy Ghost, यह तीन होते हैं. और उनका जो Unitarian system है उसमें खाली जो है वो God, और the Son is also the God. उसमें Sun भी जो है वो भी God. बड़ी अजीब भी है कि दोनों जो हैं वो बाप और बेटे जो हैं वो दोनों ही God हैं. और एक ही हैं. तो खेर, you can draw parallel हमारे वेदान से parallel निगा सकते हैं. एक हम रूप हम बहुदाया करोती करके तो एक रूप जाए वो अनेक रूप में हो गया लेकिन अनेक रूप में हुआ तो सिर्फ सन ही क्यों नहीं क्यों हुआ, अनेक और रूप क्यों नहीं हुआ यह प्रिश्ट वश्या जो रिफॉर्म्स के अटेंप्ट्स थे, यह इब्रहमो समाज था और क्या आरिये समाज भी था, अभी आप अगर दयानन्द सरस्वती जी की बात करेंगे तो वो भी मुर्ति पुजा के बिलकुल विरुद्ध में थे, उनको भी हिंदूइस्म को रिफॉर्म करना था, तो म जो बेंगॉल का जो इंटेलेक्चिल रिवोलुशन की बात होती है, बेंगॉली रिनेसंस की बात करते हैं यह इतना, यह पूरा यही था, कि हिंदूइस्म को रिफॉर्म करने का अटेंप्ट करते थे यह लोग, by trying to stamp out Sanskrit, trying to stamp out मुर्ति पुजा, and trying to impose various foreign versions of monotheism, essentially यह जो बात करते हैं, to eradicate मुर्ति पुजा, eradicate all that, यह monotheism को impose करने का attempt था, through a different form, यह step by step करने के बात है, पहले आप हिंदूइस्म को थोड़ा चेंज की जो इसको reform कीजिए, पिर आप बोले कि हिंदूइस्म के पुरानी practices बहुत बुरी थी, गंदी थी, etc. और फिर आप बोले कि इससे एक अच्छी चीज है, father, son, holy spirit, etc. या unitarianism, whatever, तो यह धीरे-धीरे gradually Hinduism को eradicate करके Christianity को लाने की का यह बहुत long term plan था, और आज भी यह implement हो रहा है, so it all began with people like Ram Mohan Roy in Bengal in the early 19th century, और यह सारा जो Bengali reformation, revolution, renaissance, जो भी बोलते हैं यह लोग, यह सब यही है, अब सारे के सारे उसमें ऐसे नहीं थे, आप Swami Vivekanam तो इतने महा निकले बंगाल से, तो यह वो भी है, लेकिन Ram Mohan Roy जिसे लोग थी, बिलकुल British स्टूज थे, और यह जो राजा उनको title दिया गया है, वो British लोग नहीं दिया था, क्योंकि उन्होंने, क्योंकि Ram Mohan Roy ने British लोग So, that's what it is. करेंगे, लेकि मुझे लगता है कि वहीं पे यह मात खा गए, क्योंकि एक Brahma कभी यह नहीं कहता, क्योंकि एक Brahma जो है, वो अनेक रूपों में प्रकट नहीं हो सकता, यह मूर्थी पूजा के जितने भी आलोचक हैं, वो यही मात खा जातेंगे, वो जो है, एक Brahma जो, highest consciousness य और वहां पर यह पूरी तरह से मात खा जाते हैं. कि उनके जितने भी अधियरंस से वो अभी मुर्ति पुझा नहीं करेंगे और सिर्फ एक भगवान की उपासना करेंगे और इससे हम शुरू करेंगे यह पूरा प्रोग्राम टू इंपोज मोनोथीजम इंडिया इंडिया इवेंचुली विकन वन्स एक बार एक कोई व्यक्त इसको जीसस क्रैस्ट या व्यक्ति अब्रहम एक गॉड इलोही व्यक्ति उसको आप कनवर्ट करते हैं तो इसको बिकमस मच एजियर इफ यू फॉर्स पर्स बेगो इस बिग कनवरशन तो ब्रहमो समझ का यही था eventual objective और इसके बहुत सारे supporting evidence है for instance राम मोहन रोई ने बहुत सारे English missionaries के साथ अपना association किया था उनके उनको introduce भी किया था बहुत सारे लोगों से और उनका जो प्रवचन होते थे उसके लिए भी उन्होंने बहुत सारा facilitation किया था and so on, it's all on record तो यह तो बहुत clear है कि उनका actual agenda और objective क्या था अगर आप Hinduism को reform करना चाहते हो और अगर आप Brahma समाज बना कर सिर्फ Brahma की पूझा करवाना चाहते हो तो आपको Christian missionaries के साथ इतना association करने की जरूवत क्या है क्या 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 कारण है इसका तो यह अगर आप पूरा उनका overall activities का record देखेंगे तो it's very clear कि उनका actual agenda proselytizing और evangelical agenda था और इसके लिए उन्होंने यह vehicle खड़ा किया Brahma सवाज जैसे eventually Alan Hume ने एक vehicle खड़ा किया था Indian National Congress to shepherd the so-called Indian freedom struggle in the way the British wanted तो यह एक parallel चीज़ है it is a pattern you see repeatedly in the British occupation of India and they succeeded magnificently with the Sikhs उन्होंने Sikhs के साथ एही किया और Sikhs जो थे वो उस चक्कर में आगे और आजा देखिए क्या हाल हो रहा है जब एक बार आप monotheism पकड़ लेते हैं तो जो इस समय आप जो Sikhs कनमर से देख रहे हैं उसका direct result है yeah I think monotheism once एक बार कोई भी इसको adopt करता है तो इसको control करना, manipulate करना काफी आसान हो जाता है because of the military structure military style structure of the organizations that control monotheism so एक बार आप monotheist बन गए तो आपका thought process बहुत simple हो गया, सारा nuance चला गया और आप essentially you become very conducive to taking commands from those who see as your masters और सिखिजम में हमेशा से सिखिजम हमेशा से हिंदू धर्म का ही एक हिसा था अगर आप महाराजा रंजित सिंग जी की का life देखेंगे तो उसमें भी यह है उनका जो द्वज था उसके उपर दुर्गा देवी का I think depiction था and so on अब रंजित सिंग जी का भी जब देहान्थ हुआ तो उनकी पत्नियों ने भी सती किया था तो अभी अगर सिखिजम मनोथीजम एटसेटरा है तो यह हिंदू चीज कैसे आगे सिखिजम के अंदर तो यह अगर अब पूरा प्रॉपरली हिस्ट्री देखेंगे तो यह सारे के सारे जो अजेंडाय निकल जाएंगे और सारा दूद का दूद पानी का पानी हो जाता है बिल्कुल यह आपने बहुत अच्छा है इसका एक पूरा सारे विवराल दिया है अब हम इस पर प्रेशन ले सकते हैं दर्चकों से मैं अनुरोद करूँगा कि आप अपने प्रेशन पूछ सकते हैं हमारे सपोर्ट के लिए वाटस अप नंबर भी दिया हुआ है और यह आप यह पे टीम जी पे फोन पे पे भी कर सकते हैं और दिस्क्रिप्शन में भी जाके कर सकते हैं इससे पहले आप इस वीडियो को कपे शेयर करें लाइक करें बेल आइकान दबावे और हमें फालो भी करें वहाँ उसका लिंक भी दिस्क्रिप्शन में है